नमस्कार दर्शकों, आज हम बात करेंगे मुंबई के ताज़ा हालात पर। राजनीति के चाणक्य माने जाने शरद पवार ने आज जिस तरीके से bjp और शिवसेना के शिंदे गुट को जो भारी मात दी है, वो सोचने की एक नई बात है। जिस तरीके से शिंदे ने, eknath shinde ने उद्धव ठाकरे गुट को मात देते हुए तोड़कर अपनी सरकार बनाई थी और उसके कुछ ही दिनों बाद जिस प्रकार से 3 नवंबर को मुंबई के अंधेरी पूर्व के उपचुनाव होने जा रहे थे, जहां के पूर्व विधायक रमेश लटके की मृत्यु के कारण ये उपचुनाव होने जा रहे थे। उद्धव ठाकरे गुट ने वहां से रमेश लटके की पत्नी को टिकट दिया। एकनाथ शिंदे के ऊपर आरोप लगा कि वो उनकी पत्नी का जो इस्तीफा है वो बीएमसी की क्लर्क हैं, कर्मचारी थी, उनका इस्तीफा मंजूर नहीं होने दे रहे थे, जिसको लेकर उद्धव ठाकरे गुट मुंबई हाई कोर्ट गया और मुंबई हाई कोर्ट के आदेश के बाद वहाँ से इस्तीफा मंजूर हुआ और उपचुनाव के लिए उनकी पत्नी ने नामांकन भरा। परंतु जिस तरीके से राज ठाकरे ने, माना जाता है कि शरद पवार के कहने पर, उनके इशारे पर bjp के देवेंद्र फडणवीस को एक पत्र लिखा और जिसमें कहा गया कि भाई हमारे यहाँ की परंपरा रही है कि जो भी प्रत्याशी का निधन हो जाता है उसके परिवार से अगर कोई सदस्य लड़ता है तो उसके सामने नहीं चुनाव लड़ना चाहिए। इस तरीके की बात कहकर उन्होंने bjp को अपने प्रभाव में लेने का प्रयास किया और इसके लिए तुरंत देवेंद्र फडणवीस ने भी कहा कि मुझे अपने हाई कमान से बात करनी पड़ेगी, मैं अकेले इस पर कोई फैसला नहीं कर सकता। और उसके कुछ ही घंटों के बाद bjp प्रत्याशी जो पटेल थे उन्होंने अपना नामांकन वापस ले लिया। अगर सारी यही कवायद एकनाथ शिंदे और bjp को करनी थी तो चुनाव लड़ने की क्या आवश्यकता थी? इतनी बड़ी सरकार बनाने के बाद जो एक मैसेज आना था कि उसमें से कौन गुट कितना प्रभावशाली है, क्योंकि बहुत जल्दी बीएमसी के चुनाव होने वाले हैं और उस चुनावों पे इसका प्रभाव पड़ना था कि ताकत किसकी ताकत दिखाई देती, तो इसमें माना जा सकता है कि उद्धव ठाकरे ने अपनी ताकत दिखा दी। एकनाथ शिंदे, शरद पवार और राज ठाकरे यानी मनसे के प्रभाव में आकर bjp ऐसे जाल में फंस गई कि उसने अपना प्रत्याशी वापस ले लिया, जबकि कहने को भी उपचुनाव 3 नवंबर को होना है, 7 प्रत्याशी और भी हैं, परंतु वो अब चुनाव नामात्र का रह गया है। इसीलिए आज जो उद्धव ठाकरे गुट का जो शिवसेना का मुखपत्र है सामना, उसमें बड़े डटकर उन्होंने आज bjp की खाल उतारी है और उसमें लिखा कि कमलाबाई भागी। कमलाबाई इसलिए लिखा कि कमल जो है वो bjp का चुनाव चिन्ह है और कमलाबाई भागी करके उन्होंने इस तरीके से वो किया है। और इस सब का प्रभाव ये होगा कि पूरे महाराष्ट्र में जो उद्धव के कार्यकर्ता थे, शिवसेना के जो कार्यकर्ता थे, जो उनसे टूट गए थे, उनको लग रहा था कि शिंदे गुट मजबूत हो रहा है, अब उनका मनोबल बढ़ेगा, क्योंकि उनको लगेगा कि बिना चुनाव लड़े ही अगर हम जीत सकते हैं तो उसका प्रभाव उन्हें बहुत जल्दी जो है बीएमसी चुनावों में मिलने वाला है। चुनाव अगर ये bjp जीतती तो निश्चित रूप से bjp और शिंदे गुट के कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ता, परंतु वे सब ऐसा नहीं कर पाए। और आप देखिए कि सारे प्रकरण में जो eknath shinde गुट के भी एक विधायक ने पत्र लिखकर जो है इस बात का समर्थन किया कि जो है bjp को अपना प्रत्याशी वहां से हटा लेना चाहिए। और इस तरह का जो वातावरण बना है ये निश्चित रूप से bjp और eknath shinde की पार्टी के लिए आने वाले समय में घातक होगा। उद्धव ठाकरे आक्रामक होंगे और वो अपनी खोई हुई ताकत पहले से अधिक प्राप्त करने की स्थिति में होंगे। आपकी इस बारे में क्या राय है हमें लिखकर ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।